हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, पानी से भरे एक गोले के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव उत्तर दक्षिण दिशा में रखा जाता है तो कौन सा कथन सत्य है? तो इसके कंडीशन जो है ए बी सी डी के फॉर्म में दिए हैं। चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। अगर एक पानी से भरे गोले, अगर हम इस गोले को एज्यूम करें, इसमें ये पूरा पानी भरा हुआ है। अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो हमारा जो ऊपर होता है उत्तर होता है और नीचे दक्षिण होता है। तो हमसे बोल रहा है कि द्विध्रुव, यानी यहाँ पर अगर हम माइनस क्यू रख दें और यहाँ पर प्लस क्यू रख दें तो हमारा द्विध्रुव हो गया। अब बोल रहा है कि इसमें से कौन कंडीशन सही है। अगर हम फ्लक्स की बात करें बच्चों तो फ्लक्स कैसा होता है? अगर हम माइनस का अगर कोई आवेश है, माइनस क्यू का आवेश है, तो यहाँ पर जो फ्लक्स होता है वो इनसाइड होता है। जो अगर हम बात करें क्षेत्र जो है तो ये क्षेत्र अंदर की तरफ आती है। अगर हम यहीं प्लस क्यू की बात करें तो प्लस क्यू की बात करें तो यहाँ से ये बाहर की ओर निकलती हैं, बल रेखाएँ जो है हमारी बाहर की ओर निकलती हैं। तो माइनस क्यू के देखें तो माइनस क्यू में कहाँ आएंगी? माइनस क्यू में इस साइड आएंगी हमारी जितनी भी है ये हमारे इस साइड आएंगी, और प्लस क्यू की वजह से ये गोले से बाहर जाएंगी, इस साइड जाएंगी। तो अब चूंकि इनका जो वैल्यू है वो समान है, सिर्फ डायरेक्शन अलग-अलग है, तो इसमें हमारा जो ऑप्शन है, अब ऑप्शन को देखते हैं कि गोले, ये गोले नहीं, गोले, गोले की तरफ विद्युत फ्लक्स आ रही हैं, गलत है, क्योंकि विद्युत फ्लक्स तो जा भी रही है। गोले से बाहर विद्युत फ्लक्स जा रहे हैं, गलत, क्योंकि विद्युत फ्लक्स आ भी तो रही हैं। जितना विद्युत फ्लक्स गोले की तरफ आ रही हैं उतना ही विद्युत फ्लक्स गोले की तरफ जा रहा है, बिल्कुल सही। अगर हम यहाँ देखें तो इसकी वजह से जितना फ्लक्स अंदर आएंगी, इस प्लस क्यू की वजह से उतना ही फ्लक्स बाहर जाएंगी। पानी के, पानी विद्युत फ्लक्स को गोले के अंदर नहीं जाने देगा बच्चों, वो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्योंकि जो हमारा वो होता है क्यू बाई एप्सिलॉन not, तो यहाँ से हम माध्यम को डिफाइन कर लेंगे, यानी हमारा ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है। Thank you.